हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात करेंगे एक परमानेंट वैकेंसी के बारे में। ये परमानेंट वैकेंसी आई है गवर्नमेंट ऑफ झारखंड के अंदर, झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ये वैकेंसी है वो जारी की गई है। अभी अपन है ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पर इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो दिया हुआ है, जहाँ से अपन यहाँ से इसकी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर लेते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ओपन कर लिया है और इसके अंदर जो वैकेंसी की पूरी डिटेल है वो दी गई है। ये वैकेंसी है परमानेंट बेसिस की वैकेंसी है, जो कि रिम्स रांची के अंतर्गत ये वैकेंसी है वो निकाली गई है। इस वैकेंसी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस है वो सौ रुपये है और जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए इसमें पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है वो दी हुई है। अब इसमें टोटल वैकेंसी की बात करें तो इसमें टोटल वैकेंसी है थ्री फिफ्टी, इसमें टोटल वैकेंसी है, जिसका बीस परसेंट है वो मेल के लिए है और अस्सी परसेंट है वो फीमेल के लिए इसमें सीट है वो डिवाइडेशन की गई है। यहाँ पर इसका जो मेंशन है वो किया गया है कि जो पुरुष के लिए जो ये वैकेंसी है इसमें अधिकतम है वो बीस परसेंट है ही वो सीट है वो इनके लिए डिवाइडेशन रहेगी। मतलब एटी ट्वेंटी का जो रेशियो है वो इस वैकेंसी के अंदर भी फॉलोअप हो गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन है बीएससी नर्सिंग और जीएनएम जो कैंडिडेट हैं वो दोनों इसमें एलिजिबल रहेंगे, लेकिन टू ईयर का इसमें एक्सपीरियंस है वो कंपलसरी है। मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस है वो आपका रजिस्ट्रेशन जिस दिन जारी हुआ था उसके बाद से ही काउंट किया जाएगा। पास आउट के बाद में रजिस्ट्रेशन जब होता है उसके बीच में जो टाइम होता है वो जो टाइम है वो रजिस्ट्रेशन वो एक्सपीरियंस के अंदर वो काउंट नहीं होता है। कुछ एक अलग से जो स्टेट लेवल पे जो स्पोर्ट्स जो कैंडिडेट होते हैं उनको अलग से इसमें बेनिफिट दिया जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो इसमें मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम है वो पैंतीस साल है। रिजर्व कैटेगरी के लिए इसके अंदर मैक्सिमम फोर्टी ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी के अंदर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम है वो आपका सीबीटी बेसिस पे रहेगा, जिसमें कि एक सौ बीस क्वेश्चन है वो इसमें आएंगे। चार नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा और नेगेटिव मार्किंग एक बटे चार, मतलब एक क्वेश्चन गलत होने के ऊपर उसमें एक नंबर है वो काट लिया जाएगा। तो ये इसमें सीबीटी बेसिस का परफॉर्मा इसमें रहेगा।
एप्लीकेशन फ़ीस है इसके अंदर सौ रुपये दी हुई है, वो आप इसमें फ़ीस है वो पेमेंट करके फॉर्म में वो कंप्लीट आप भर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने तथा सूचना दर्ज करने हेतु पाँच दो पाँच दो हज़ार बाईस से इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस के मध्य रात्रि तक, परीक्षा शुल्क भुगतान करने के लिए चार छः दो हज़ार बाईस की मध्य रात्रि तक, फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए सात छः दो हज़ार बाईस की मध्य रात्रि तक और दिनांक आठ छः दो हज़ार बाईस से दस छः दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में की गई किसी भी अशुद्धि प्रविष्टि को संशोधित करने के लिए पुनः खोली जाएगी, जिसके माध्यम से वेद अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन पत्र की अशुद्धियाँ संशोधित कर सकेंगे। परीक्षा का जो फॉर्मेट है वो मैंने आपको बता ही दिया है कि इसके अंदर सीबीटी बेसिस का रहेगा। अगर एक से ज़्यादा पारियों के अंदर अगर एग्जाम होता है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन है वो यूज किया जाएगा। परीक्षा वो एक ही चरण के अंदर ली जाएगी, जिसमें कि प्रत्येक क्वेश्चन के लिए चार अंक दिए गए हैं और प्रत्येक गलत क्वेश्चन के लिए एक अंक है वो काटा जाएगा। मेन परीक्षा है 120 क्वेश्चन है पूछे जाएंगे, जिसके लिए दो घंटे का इसमें टाइम दिया जाएगा। जो मेन एग्जाम होगा उसके लिए जो 11 नंबर का पॉइंट है उसके अंदर दिया हुआ है क्या इसमें सिलेबस है वो रहेगा। पासिंग मार्क्स के लिए जो मिनिमम है क्वालिफाई मार्क है उसके लिए अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टी है, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए बत्तीस है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस है और पिछड़ा वर्ग अनुसूचित टू के लिए छत्तीस पॉइंट पाँच है और आदिम जनजाति के लिए तीस परसेंट है। इसमें कैंडिडेट है वो क्वालिफाई मार्क वो लाना कंपलसरी रहेगा। इसमें एक फैसिलिटी है कि अगर कोई कैंडिडेट है अगर अपने आंसर की है दोबारा से चेक करवाना चाहता है तो वो पाँच सौ रुपये जमा करवा के और अपनी आंसर की है वो सात दिन के अंदर अंदर दोबारा से उसको रीचेक करवा सकता है। सिलेबस की बात करें तो इसमें जो सिलेबस है वो community health nursing, health promotion, primary health care, child health nursing, midwifery, health centre management, ये इसके अंदर है। जो 120 क्वेश्चन आएंगे वो इसी सिलेबस के बेसिस के ऊपर आएंगे। तो यहाँ पर जो पूरा सिलेबस है वो दिया हुआ है। एप्लीकेशन फॉर्म भरने की कुछ एक डेट है उसके अंदर चेंजेस किया था। बीस चार दो हज़ार बाईस को एक लेटर जारी किया था और उस लेटर में इन्होंने बताया था कि जो फॉर्म भरने की जो डेट है दो मई 2022 से इकतीस मई 2022 के रात्रि तक इसमें फॉर्म है वो भर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot J S S C dot N I C dot in पर जाके आप इसमें फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं।
दिनांक चार छः दो हज़ार बाईस की मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान तथा फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने का प्रिंटआउट लेने के लिए दिनांक सात छः दो हज़ार बाईस की मध्यरात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। दिनांक आठ छः दो हज़ार बाईस से दस छः दो हज़ार बाईस तक अगर किसी के फॉर्म के अंदर कोई मिस्टेक हो रही है, नाम, ईमेल आईडी और जन्म तिथि के अलावा अगर किसी और के अंदर जैसे क्वालिफिकेशन है या कॉलेज स्कूल नेम जो भी है उनके अंदर अगर कोई आपका प्रॉब्लम आ रहा है तो वो आप चेक कर सकते हैं आठ तारीख से और दस तारीख तक दोबारा से आपके लॉगिन करके आपके प्रोफाइल को और उसके अंदर कुछ एक अगर जो चेंजेस अगर आपको करना है तो वो चेंज आप कर सकते हैं। बस यही था इस वीडियो के अंदर। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आगे के और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। और टेलीग्राम ग्रुप को अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, जहां पर सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दी जाती है, तो लिंक का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। धन्यवाद।